हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Reliance industries के बारे में। एक बड़ी खबर आती हुई नज़र आ रही है यहाँ पे कि reliance को गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूवल मिला है कि वो जो गैस उन्हें नया मिला है के जी डी जी में, डी सिक्स में 4.06 डॉलर के हिसाब से बेच सकते हैं, लेकिन जो मार्केट प्राइस है उसका वो है 4.2 से 4.4 डॉलर के बीच में। सो काफ़ी लो प्राइस में उसे कोट करने की अनुमति दी गई है। सो 4.06 पे बेच सकते हैं वो लोग। बट प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि इसका स्टॉक प्राइस पे क्या असर होगा। सबसे पहली बात, अगर पॉजिटिव मूव देता है 2000 के ऊपर अगर ये स्टॉक जाता है तो अगला जो रेजिस्टेंस होगा वो 2100, 2110 के पास होगा। अगर 2110 के ऊपर जाता है तो फ्रेश बाई कीजिए। कल के दिन में हो सकता है news बेस्ड जंप देखने को मिले Reliance industries में, लेकिन उसके भरोसे आप लॉन्ग पोजीशन ना बना लें। नीचे में अगर ये स्टॉक 1840 के आसपास जाता है तो हो सकता है नीचे की तरफ और एक मूवमेंट दे। 1840 का जो सपोर्ट है अगर वो ब्रीच होता है तो और नेगेटिव जा सकता है, लेकिन अगर 1840 से सपोर्ट लेता है तो वो एक काफ़ी बढ़िया पोजीशन होगी बाई करने के लिए। वहीं ऊपर में अगर मैं बात करूँ तो जब तक 2110 के ऊपर जाके क्लोजिंग नहीं देता है तब तक फ्रेश एंट्री ना ले। अगर वो 2110 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो एक पॉजिटिव अपसाइड देखने को मिलेगा। यहाँ से हंड्रेड रुपीज़ का ही डिफरेंस है, हंड्रेड, हंड्रेड एंड ट्वेंटी। बट अगर आप यहाँ पे कल news बेस्ड जंप में बाई कर लेते हैं और जो ये 2085 का रेजिस्टेंस है वहाँ से रिवर्स होता है तो आप ऊपर के लेवल्स में फंस सकते हैं। सो थोड़ा वेट एंड वॉच कीजिए। अगर आप कल इंट्राडे कर रहे हैं तो बात अलग है, लेकिन अगर लॉन्ग पोजीशन बनाने की बात है तो 15-20 रुपये और एक्स्ट्रा दे के ऊपर में भले बाई करना पड़े, लेकिन रेजिस्टेंस जो है उसके ऊपर बाई कीजिए। उसके नीचे अगर बाई करेंगे तो रेजिस्ट होके हो सकता है नीचे की तरफ दोबारा आ जाए और आप ऊपर की तरफ बाई करके फंस सकते हैं। तो इस बात का ज़रा ध्यान रखिएगा और कल का मूवमेंट ज़रा ट्रैक करें, उसके बाद ही पोजीशन बनाए Reliance industries में। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.